रगुपति राघव राजा राम पती तपावन सीता राम जै रगुनंदन जै घंशाम पती तपावन सीता राम आगे चले राम रगुराया निशाचरों का वंच मिटाया क्रिश्यों के हुए पूरन काम पती तपावन सीता राम मुनी स्थान आये रगुराई शूप नखा की नाग कटाई खर्दूशन को मारे राम पतित पावन सीता राम पंचवटी रगुनन्दन आये कनक प्रगमा रीच संधाये लक्षमन तुम्हें बुलाते राम पतित पावन सीता राम रावन साधू भेश में आया फूक ने मुझको बहुत सताया भिक्षा दोयर धर्म का काम पतित पावन सीता राम भिक्षा लेकर सीता आई हाथ पकर्रत में बैठाई सूनी कुटिया देखी राम पतित पावन सीता राम धर्णी गिरे राम रघुराई सीता के बिन व्याकुलताई हे प्रिय सीते चीखे राम पतित पावन सीता राम लक्ष्मिन सीता छोड़ ना आते जनक तुलारी नहीं गवाते तुमने सभी बिगाडे काम पतित पावन सीता राम कोमल वदन सुहास्णी सीते तुम्बिन व्यर्थ रहेंगे जीते लगे चांदनी जैसे धाम पतितपावन सीता राम सुनरी मैंना सुनरे तोता मैं भी पंखो वाला होता वनवन लेता ढूनता माम पतितपावन सीता राम सुनो गुलाब चमेली जूही चमपा मुझे बता दे तूही सीता कहां पुकारे राम पतितपावन सीता राम हे नाग सुनो मेरे मनहारी कहीं देखी हो चनक तुलारी तेरे जैसी चोटी शाम पतितपावन सीता राम शामा हेर्णी तू ही बता दे जनक नंदनी मुझे मिला दे तेरे जैसी आखे शाम पतित पावन सीताराम हे अशोक मम शोक मिटा दे चंदर मुखी से मुझे मिला दे होगा तेरा सच्चा नाम पतित पावन सीताराम वन्वन धून रहे रगुराई चनक तुलारी कहीं न पाई कित्ध राज ने किया प्रणाम पतित पावन सीतारा चकचक करफल शब्री लाई प्रेम सहित पाए रगुराई ऐसे मीठे नहीं है आम पतित पावन सीतारा विप्र रूपधरी हन्वत आये चरन कमल में शीश नवाये कंधे पर बैठाये राम पतित पावन सीताराम जै श्री राम तो आज के इस भाग में हमने शूपनखा की नाक कटने से सीताहरन तक का प्रसंग पढ़ा कल हम इसके आगे की कथा जानेंगे अगर आपको ये मनकों का पाट पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें वो बेल आइकन दबाएं नोटिफिकेशन के लिए और प्लीज मेरे इस चैनल को जित्ता हो सके उत्ता सपोर्ट करें थैंक यू जै श्री राम